Hello everyone, so good morning to all of you, welcome to logicpathshala। आज के इस video में हम कवर करने वाले हैं 14 ऑफ October के important current affairs के क्वेश्चंस। तो बने रहेगा इस कंप्लीट video में। तो video की शुरुआत करते हैं और आज हमने जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस भी रखे हैं क्योंकि आप सभी की बहुत ज़्यादा डिमांड है कि video में हम कुछ, अ, जो जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस है वो भी साथ में करते चले ताकि आपका वो पोर्शंस भी तैयार होता चले। तो video देखिए थोड़ी लंबी हो जाती है इसी वजह से, क्योंकि मैं काफ़ी सारी न्यूज़ आपको कवर कराने की कोशिश करती हूँ जो आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है। फिर रिवीजन क्वेश्चंस भी आप लोगों को करवाती हूँ और एक्स्ट्रा जो जनरल अवेयरनेस या आप कह लो कि स्टैटिक जीके के कुछ कुछ क्वेश्चंस भी करवाती हूँ। तो इसलिए आपकी video थोड़ी सी लंबी हो जाती है, तो कोशिश करें कंप्लीट video देखने की क्योंकि ये कंप्लीट पैकेज है आप सभी के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छी लगे तो लाइक करिएगा और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी सभी सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुरू करते हैं मोटिवेशन कोट से। सो आज देखिए क्या है, difficult roads often lead to beautiful destination. देखिए जब भी कोई ब्यूटीफुल डेस्टिनेशन होती है तो वहाँ पहुँचने की रोड थोड़ी बहुत होती है ना, एकदम ऐसा तो नहीं है कि बहुत आसान है आपका ट्रैवलिंग सफ़र रहता है और आप पहुंच गए। थोड़ी बहुत डिफ़िकल्टीज आपको वहाँ भी फेस करनी पड़ जाती है, लेकिन आपकी डेस्टिनेशन बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल होती है। ऐसे ही सक्सेस का रास्ता होता है, जो सक्सेस का रास्ता है वो है तो कठिन, लेकिन जब उस कठिन रास्ते को आप लोग तय कर लोगे ना, तो जब आप अपनी मंजिल पर पहुँचोगे तो वो बहुत खूबसूरत होती है। तो इसलिए इस रास्ते को अच्छे से आप लोग तय करते चले जाएँ। शुरू करते हैं हम स्टार्टिंग में इंटरनेशनल न्यूज़ के साथ। आज पहली न्यूज़ देखिए क्या है, which country got a new chancellor two days after Sebastian Kurz resigned amid corruptio allegation. मतलब इनके ऊपर भ्रष्टाचार का आरोप लगा था सेबेस्टियन कर्ज, जिसके बाद इन्होंने रिजाइन दे दिया। उसके दो दिन बाद ही कौन सी कंट्री में नए चांसलर जो हैं वो, आ, मिला है, कौन सी कंट्री को नए चांसलर मिल गए हैं। सो दे करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे Austria. Austria is the correct answer. देखो आप लोगों से क्वेश्चन मैंने थोड़ा सा घुमा के इसलिए पूछ लिया क्योंकि क्वेश्चन पूछने के तरीके काफ़ी डिफरेंट हो जाते हैं एग्जाम में। ये भी पूछ सकते थे कि बताइए ऑस्ट्रिया के नए चांसलर कौन अपॉइंट हुए हैं, सो तब आप लगा क्या होगे अलेक्जेंडर शेचेनबर्ग, ठीक है, जो कि इस टाइम, अ, करंटली फॉरेन मिनिस्टर भी है ये ऑस्ट्रिया के, और फॉरेन मिनिस्टर के तौर पर ये 2019 से यहाँ पे सर्व कर रहे हैं। इसी में देखो क्योंकि अब ये फॉरेन मिनिस्टर से को-, क्या बन गए, चांसलर बन गए, तो फॉरेन मिनिस्टर का पद भी खाली हुआ, तो फॉरेन मिनिस्टर के पद पर कौन आ गए हैं, Michael Linhart become the country's new foreign minister. तो एक ये चीज़ भी आप लोगों से एग्जाम में पूछ सकते हैं। तो क्वेश्चन पूछने के दो तीन तरीके हो जाते हैं, कोशिश करा करें कि आप लोग हर तरीके से उस चीज़ को याद करने की। अब आती है ऑस्ट्रिया की मैप पे बारी। तो ये आप देख सकते हो ऑस्ट्रिया की वो लोकेशन है, ऑस्ट्रिया की कैपिटल वियना है और ऑस्ट्रिया में जो करेंसी चलती है वो यूरो। अगर हम नेशनल स्पोर्ट की बात करें तो इसका नेशनल जो स्पोर्ट है वो है आपका एल्पाइन स्कीइंग, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। अब देखो आसपास की कंट्रीज़ में इसकी स्विट्ज़रलैंड से सीमा लग रही है, ये जो सीमा है ये पूरी की पूरी जर्मनी से है। ये है चेक रिपब्लिक के साथ, दिस स्लोवाकिया है, हंगरी हो गया, स्लोवेनिया हो गया, ठीक है, और ये इटली के साथ भी ये सीमा बनाता है। तो इन सभी कंट्रीज़ के बीच में घिरी हुई है कौन सी कंट्री? ऑस्ट्रिया। क्लियर। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, इंडिया ने साइन किया है एक long term memorandum of understanding कौन सी कंट्री के साथ? तो कंट्री का नाम तो हमें चलिए बताना है, अब किस लिए किया गया है ये? On the diammonium phosphate fertiliser supply. तो जो डायमोनियम फॉस्फेट उर्वरक है उसकी आपूर्ति के लिए एक लंबा आप कह लो दीर्घकालिक समझौता है ये किया गया है रशिया के साथ। तो the answer is option number C, Russia. ये देखिए एमओयू जो है ये इंश्योर करेगा कि जो डीएपी, डीएपी का मतलब वही हो गया देखिए डाई अमोनियम फॉस्फेट, तो इसका इस, ये स्टेबल प्राइस पे अवेलेबल हो, यानी इसके जो आप कह लीजिए कि स्थिर कीमत है उसकी उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए, और जो डिपेंडेंसी अभी जॉर्डन जैसे मोरक्को चाइना के ऊपर है उस डिपेंडेंसी को भी कम करने के लिए ये एमओयू इंडिया और रशिया ने आपस में साइन किया है। बात करें अगर इसके इम्पोर्टर की तो देखिए इंडिया सबसे बड़ा इम्पोर्टर है डाई अमोनियम फॉस्फेट का पूरे वर्ल्ड में, ये आपको ध्यान रखना है। देखो डाई अमोनियम जो फॉस्फेट है ना ये फॉस्फोरस का ही एक सोर्स है फार्मर्स के लिए। इसमें हाई फॉस्फोरस होता है जो कि एक तरीके से स्टिमुलेट्स करता है रूट डेवलपमेंट को लेके। ओके, तो यहाँ पे ध्यान रखना है आपको, इसके लिए ही इंडिया और रशिया के बीच में एमओयू साइन हुआ है। यहाँ पे बात आती है देखो रशिया की। सो रशिया एक ऐसी कंट्री है देखो जो दो कॉन्टिनेंट में फैली हुई है। आपको यहाँ पे आधा रशिया जो मिलेगा वो मिलेगा आपको एशिया में, ठीक है, और रशिया की जो कैपिटल मॉस्को है वो आपको कौन से कॉन्टिनेंट में मिलेगा? यूरोप कॉन्टिनेंट में। सो यूरोप और एशिया देखो पूरा एक ही है, वैसे सिर्फ इसको इमेजिनरी लाइन से अलग किया हुआ है, वैसे इसको यूरेशिया बोलते हैं कंप्लीट अगर हम इसकी बात करें, ठीक है। तो एरिया वाइज भी सबसे बड़ी कंट्री आपकी हो जाएगी रशिया हो जाएगी। रशिया के ऊपर आप देख सकते हैं यहाँ पूरा का पूरा क्या है, आर्कटिक ओशियन है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव किया है अटल मिशन, अटल मिशन की, Atal mission for rejuvenation and urban transformation 2.0। ये कौन से साल तक इसको मंजूरी दे दी गई है? और ये अमृत, इसको शॉर्ट में अमृत बोलेंगे। और अगर हम बात करें ईयर की तो 2025-26 तक के लिए इस मिशन को मंजूरी दे दी है किसने? यूनियन कैबिनेट ने। और इसको लॉन्च किसने किया? तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने इसे लॉन्च किया। अच्छा, इसका उद्देश्य क्या है, क्यों किया गया था ये लॉन्च? तो 100% कवरेज ऑफ वाटर सप्लाई, हर एक घर तक 100% वाटर सप्लाई पहुंच पाए उस उद्देश्य को लेकर अमृत 2.0 की शुरुआत की गई थी और इसकी मंजूरी मिल गई है 2025-26 तक के लिए। सो आपको ईयर आपको ध्यान रखना है।
अगले क्वेश्चन में है कौन सी अथॉरिटी है जिसने लॉन्च किया है एक digital version to the postal life insurance policy, जिसको बोला गया है ई पी एल आई बॉन्ड। अब पोस्टल से रिलेटेड है तो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ही इसको क्या करेगा, लॉन्च करेगा। सो देखिए आंसर आपका यहाँ पे लिखा हुआ है option B is the correct answer. ये जो आप कह लो कि ये जो ऑनलाइन वर्जन है, ये ई पी एल आई जो बॉन्ड है ना, इसको डिजी लॉकर के साथ कोलैब करके लॉन्च किया गया है। सो डिजी लॉकर का नाम भी आप लोगों से एग्जाम में पूछ सकते हैं। डेवलप किया गया है by the national e governance division of the ministry of electronics and I T. ये ध्यान रखनी है आप लोगों को। अब इसमें देखो पॉलिसी होल्डर्स क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं सारी की सारी पॉलिसीज़ को एकदम से तुरंत आफ्टर द इशू. मतलब मान लीजिए डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट ने कोई पॉलिसी को लॉन्च कर दिया है ना, उसके तुरंत बाद ही कोई इशू कर दी पॉलिसी, उसके तुरंत बाद ही जो पॉलिसी होल्डर्स हैं वो इसको डाउनलोड कर सकते हैं बाय दी जो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट इसको जारी करता है। ठीक है, तो इससे काफ़ी ज़्यादा जो है वो मदद मिलेगी क्योंकि ऑनलाइन चीज़ें से काफ़ी जो काम है वो बहुत तुरंत हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, पहली बार first ever national infrastructure master plan को लॉन्च किया गया है प्रधानमंत्री गति शक्ति, इसका शुभारंभ किया गया है। अच्छा, इसका शुभारंभ किसने किया है, तो यहाँ पे हम लोगों से इस बारे में आंसर पूछा है। तो देखिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, तो देखिए इसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ही इसको लॉन्च किया। आप नाम से भी वैसे पता कर सकते हो, इसका नाम में ही आ रहा है। देखो प्रधानमंत्री गति शक्ति, इसको मास्टर प्लान को नाम दिया गया है और इसको लॉन्च किसने किया है, प्रधानमंत्री मोदी जी ने। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी ये फोटो। तो ये जो गति शक्ति स्कीम है इसको मोदी जी ने अनाउंस कर दिया था इंडिपेंडेंस डे के टाइम पे ही, लेकिन उस टाइम पे अनाउंसमेंट हुई थी, बट फाइनली इसको जो है वो लॉन्च ही कर दिया गया है। ये पूरा का पूरा जो बना है ना प्लान, मास्टर प्लान, ये 16 मिनिस्ट्रीज़ को इंक्लूड करके, 16 मिनिस्ट्रीज़ के साथ साथ इसमें 7 कोर इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर्स भी और एक प्लेटफॉर्म भी है। तो साथ मिलकर इन सब ने ये जो मास्टर प्लान है इसको लॉन्च किया है। It will provide information instantaneously, allow for better coordination. तो बेहतर समन्वय के लिए अनुमति देते हुए तुरंत क्या करेगा, सूचना प्रदान करेगा। तो आप लोगों को नाम ध्यान रखना है और लॉन्च किसने किया है ये ध्यान रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, which of the following has invited India to become its full time member. इनमें से किसने भारत को अपना पूर्णकालिक सदस्य बनने के लिए आमंत्रित किया है? तो देखिए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी। तो इन्होंने भारत को इनवाइट किया है कि वो उसका क्या बन जाए, कंप्लीट फुल टाइम मेंबर उसका बन जाए। ये जो प्रपोजल है, अगर ये प्रस्ताव स्वीकार कर लिया जाता है तो It will require New Delhi, क्यों क्या होगा कि नई दिल्ली को स्ट्रेटेजिक ऑयल रिजर्व्स को 90 दिन की आवश्यकता तक बढ़ाने की आवश्यकता हो जाएगी अगर मान लीजिए ये जो प्रपोजल अगर इंडिया से एक्सेप्ट कर लेता है। इंडिया देखिए वर्ल्ड का तीसरा लार्जेस्ट एनर्जी कंज्यूमर है और इसी को देखते हुए ये जो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी है ना, इन्होंने इंडिया को इनवाइट किया है कि वो उसके फुल टाइम जो मेंबर है वो बन जाए। अगर हम बात करें इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी की तो देखिए ये Paris based inter inter governmental organisation है और ये जो ऑर्गेनाइजेशन इसकी स्थापना हुई थी जब जो organisation for economic cooperation and development 1974 in the wake of 1973 oil crisis. इसका हेडक्वार्टर की बात करें, सिंपली आप ध्यान रखो 1974 और इसका हेडक्वार्टर अगर पूछ लें तो वो कहाँ पे है, पेरिस फ्रांस में है। क्लियर हो गया। चलिए कोशिश करा करें कि न्यूज़ आप लोगों को बस समझ आ जानी चाहिए कि न्यूज़ में क्या बताया जा रहा है और वहाँ से जो क्वेश्चन बनते हैं वो मैं आपको डेफिनेटली बता देती हूँ कि क्वेश्चन में से क्या पूछ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, according to new analysis released on the international day of girl child, तो इस दिन के अवसर पर एक नए आंकड़े विश्लेषण जारी करे गए हैं। इसके अनुसार क्या बोला है कि चाइल्ड मैरिज, जो बाल विवाह होता है ना, वो हर एक दिन में कितनी लड़कियों की हत्या करता है, यानी उसकी वजह से कितनी लड़कियां हर एक दिन जो है वो इसका शिकार होती हैं। सो इस रिपोर्ट के अनुसार आपका आंसर हो जाएगा sixty. Sixty is the correct answer. ये क्लेम किया गया है कि एस्टिमेट लगभग बाईस हज़ार लड़कियां एक साल में जो डाई हो जाती हैं फ्रॉम प्रेगनेंसी से and child birth resulting from child marriage, क्योंकि देखिए बाल विवाह हुआ, जब आप प्रेग्नेंट होते हैं तो वो एज आपकी नहीं होती है, वो मेच्योरिटी वाली एज नहीं होती है और उस प्रेगनेंसी की वजह से जो लड़की है उसकी डेथ हो जाती है। तो ये रिपोर्ट के अनुसार बताया गया है। The report by Save the Children said South Asia sees two बाईस हज़ार child marriage related death every year. तो वही बात है, बाईस हज़ार बाल विवाह से संबंधित जो है वो हर साल मौतें होती हैं इस आंकड़े के अनुसार। क्लियर। अगला क्वेश्चन है, कौन से स्टेट के चीफ मिनिस्टर हैं जिन्होंने इनॉग्रेट किया है ऑक्सीजन पार्क को? तो कौन से स्टेट के हो जाएंगे? तो आंसर हो जाएगा त्रिपुरा। देखो ये जो ऑक्सीजन पार्क है ना, इसको त्रिपुरा की कैपिटल जो है अगरतला है ना, वहाँ पे इस ऑक्सीजन पार्क का उद्घाटन किया गया है। ये आपको ध्यान रखना है कि पहला ऑक्सीजन पार्क है अगरतला का, ये कंटेन करेगा फॉरेस्ट मेमोरियल बिल्ट को in the memory of all the employees of the forest department. भाई जितने भी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एम्प्लॉय काम करते हैं उनकी याद में यहाँ पे एक वन स्मारक भी बनाया जाएगा, और जिन्होंने देखो अपनी ड्यूटी देते हुए जंगलों को बचाने के चक्कर में अपनी ज़िंदगी को सेक्रीफाइस किया है, उनकी याद में फॉरेस्ट मेमोरियल को भी बिल्ट किया जाएगा। ठीक है, ये जो पार्क बनेगा ये पूरा का पूरा डेंस फॉरेस्ट एरिया में बनाया जाएगा और लगभग ही 29.6 हेक्टेयर जो है वो ये पूरी की पूरी जगह को कवर करेगा। सो बात अगर हम त्रिपुरा की करें, देखो त्रिपुरा की कैपिटल तो अगरतला है, ये तो हमें पता चल गई। त्रिपुरा के अगर हम मेजर डांसेस के बारे में बात कर लेते हैं तो यहाँ पे देखिए गारिया डांस बहुत फेमस है। इसके अलावा एक और डांस यहाँ से पूछ लेते हैं, वांगला, है ना, वांगला डांस भी आप ध्यान रखो, ये भी किससे संबंधित है, त्रिपुरा से। चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन पे। कौन से स्टेट के सीएम है जिन्होंने लॉन्च किया है सीएम द हैसी, यानी चलो सीएम को बताएं, इसको लॉन्च किसने किया है? सो यहाँ पे देखिए जो करेक्ट आंसर होगा वो मणिपुर। ओके, यहाँ पे मणिपुर रह गया है आपको ऑप्शन में, सो पीडीएफ में आपको सही कर दिया जाएगा। तो मणिपुर यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर है। तो मणिपुर के चीफ मिनिस्टर एन बीरेन सिंह ने इसको लॉन्च किया है। ये एक इनिशिएटिव है जिससे मणिपुर के लोगों से डायरेक्टली जो है वो कनेक्ट किया जा सकता है और उसके लिए एक हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसका उद्देश्य यही है कि एटलीस्ट मणिपुर में कम से कम 50% परिवारों तक पहुँच बढ़ा सके, उनके साथ कनेक्ट हो सके, उनकी प्रॉब्लम्स को सुन सके। तो इस कैंपेन के थ्रू ये सारी चीज़ें करी जाएंगी। मणिपुर में देखो एक फेमस नेशनल पार्क है जिसको आप सभी जानते होंगे, केबुल लामजाओ नेशनल पार्क, जो कि फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, जो कि आपका लोकटक लेक के ऊपर बना हुआ है। ये सब आपको ध्यान रखना है। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे। In which state the Karupur Karuppur Kalamkari paintings and the Kallakurichi wood carving, इनको अभी हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। यहाँ पे बताना है कि ये दोनों का संबंध कौन से स्टेट से है, तो आंसर हो जाएगा तमिलनाडु। अच्छा, तमिलनाडु में अभी कन्याकुमारी में एक जीआई टैग मिला था किसको, क्लोब को, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है। ये जो पेंटिंग्स हैं, ओके, ये कॉटन क्लोथ पर बनती हैं, इसमें पेन और ब्रशेस का यूज़ किया जाता है, आउट जो कि बैम्बू ट्री और कोकोनट ट्री के स्टेम से बनाई जाती हैं। और ये जो वुड कार्विंग है इसको क्राफ्टमैन करते हैं, स्पेशली इसमें टेम्पल से रिलेटेड चीज़ों की कार्विंग जो है वो की जाती है। चलिए मैं आप लोगों को भी हाल ही में जितने जीआई टैग मिले हैं थोड़े बहुत हम लोग यहाँ पर क्या कर लेते हैं, एक बार रिविज़न मार लेते हैं, इससे आप लोगों का भी यहाँ से रिवाइज हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें जीआई टैग की, तो सोजत मेहंदी, तो सोजत मेहंदी का संबंध आप समझ जाओगे, सोजा से हमने बनाया था, इसका संबंध है राजस्थान से। इसके बाद था जुडीमा राइस वाइन, ये जीआई टैग दिया गया था कौन से स्टेट से है, असम से। उसके बाद हाथी चिली और तामेंगलोंग ऑरेंज को भी दिया गया था, इनका संबंध किससे था, मणिपुर से था। अगला था नागा कुकुम्बर, नागा कुकुम्बर का संबंध नागालैंड से था। उसके बाद है आपका वाइट ऑनियन, वाइट ऑनियन और एक और है वड़ा कोल्लम राइस, इन दोनों का संबंध कौन से स्टेट से है? महाराष्ट्र से। चिन्नौर राइस, चिन्नौर राइस का संबंध भी किससे है? महाराष्ट्र से। इसके बाद एक और ध्यान रखो, कैशियो फेनी है ना, कैशियो फेनी ये जीआई टैग दिया गया था कौन से स्टेट से? गोवा से। खोला चिली भी किससे संबंधित है? गोवा से ही है। अगला ध्यान रखो, जरदालू मैंगो, इनका संबंध किससे है? बिहार से है। और गोरखपुर का टेराकोटा ध्यान रख लो, इसका संबंध है यूपी से। जैसे तेजपुर लीची है, इसका संबंध असम से है। तेलिया रुमाल का संबंध किससे है? तेलंगाना से। तो ये कुछ जीआई टैग है, इसके बारे में आप लोगों को मैंने रिवाइज करा दिया है, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, देखिए कौन से स्टेट ने एंटर किया है इनटू एन एमओयू, किसके साथ? नैसकॉम के साथ। नैसकॉम की फुल फॉर्म है national association of software and service companies. तो किसने किया है ये एमओयू? तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा कर्नाटका ने ये जो एमओयू है ये किया है। ये एमओयू देखो एक, आ, क्या करेगा, स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज देगा available on the future skill prime के साथ। देखो जितने स्टूडेंट हो गए या फिर जो फैकल्टी मेंबर्स हो गए, तो उनके लिए नैसकॉम का जो फ्यूचर स्किल प्राइम प्लेटफॉर्म है ना, वहाँ पे उनको स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज प्रोवाइड करे जाएंगे, जिसमें उनको तीन टाइप के कोर्सेज मिलेंगे, जैसे digital fluency, artificial intelligence AI जिसे हम कहते हैं, और इसमें साइबर सिक्योरिटी भी इंक्लूड रहेगा। ठीक है, और इसके लिए कर्नाटका ने क्या किया है, एमओयू पे साइन किया है। बात करें कर्नाटका की, सो कर्नाटका में देखो एक नेशनल पार्क आपको मिलेगा, Anshi national park. Bandipur national park यहाँ पर आपको मिलेगा, ये आपको ध्यान रखना है। राजीव गांधी जिसको हम कहते हैं नागर होल भी कहा जाता है, ये नेशनल पार्क भी कहाँ पे है? कर्नाटका में है। अच्छा, यहाँ पे फेमस डैम अगर पूछ लें तो ये आप ध्यान रखो, एक तो अलमाटी डैम है जो कृष्णा रिवर पर बना हुआ है, और एक और ध्यान रखो तुंगभद्रा, तुंगभद्रा जो डैम है वो तुंगभद्रा रिवर के ऊपर ही बना हुआ है। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है कर्नाटका से। आगे है देखो मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन अपॉइंट हुए हैं। मैं जल्द ही चीफ जस्टिस पर वीडियो लेके आऊँगी, डोंट वरी। सो आंसर हो जाएगा जस्टिस आर वी मलिमथ, क्योंकि चीफ जस्टिस देखो अभी ना एक, एक दूसरे स्टेट में ना रिप्लेस कर दिए हैं। तो अभी हम देख लेते हैं, अभी आठ नए चीफ जस्टिस अपॉइंट हुए हैं, एक बार इनको यहीं पे देख लो। जस्टिस राजेश बिंदल, इनको अपॉइंट किया गया है देखो chief justice of Allahabad high court. Second है रणजीत वी, इनको अपॉइंट किया गया है मेघालय हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस पद पर। जस्टिस सतीश चंद्र शर्मा, इनको तेलंगाना हाई कोर्ट का बनाया गया। प्रकाश श्रीवास्तवा, इनको कैलकाटा हाई कोर्ट में अपॉइंट किया गया है। आर वी मलिमत अभी हमने पढ़ा, इनको मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में as a chief justice appoint किया। ऋतुराज अवस्थी को कर्नाटका हाई कोर्ट में, अरविंद कुमार को अपॉइंट किया गया है गुजरात में, और प्रशांत कुमार मिश्रा को अपॉइंट किया गया है आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट में। तो ये सभी आपको ध्यान रखने हैं।
चलिए अब शॉर्ट न्यूज़ पे पढ़ते हैं। सबसे पहले देखिए international day for disaster reduction, ये दिन मनाते हैं 13 अक्टूबर को। इसकी थीम है इस बार की international cooperation for developing countries to reduce their disaster risk and disaster losses. Disaster को कैसे कम कर सकते हैं, देखो जो रिस्क है उसको किस तरीके से कम किया जा सके, रिडक्ट किया जा सके, तो इसके बारे में बढ़ावा दिया जाता है इसके ऊपर। और 1989 से यूनाइटेड नेशन के द्वारा इस दिन की शुरुआत हो गई थी मनाने की। अगला है देखो अमित खरे को अपॉइंट किया गया adviser to prime minister Modi. तो प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के सलाहकार कौन बने हैं? अमित खरे। ये 1985 बैच के रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर हैं झारखंड कैडर के। क्लियर। इसके बाद है जेम्स के सांगमा, इनको पेटा इंडिया अवार्ड दिया गया है फॉर वेगन लीडर इनिशिएटिव के लिए। सो वेगन लीडर पहल के लिए इनको पेटा इंडिया पुरस्कार जो है वो मिला है। ध्यान रखना आपको वन लाइनर में। आगे है देखो करादी पथ, कराड़ी पथ ने जीता है TSS global sustainability award 2021। अच्छा, इन्होंने क्यों जीता है? तो ये जो पुरस्कार होता है ना, ये शिक्षा के क्षेत्र में, अन्य क्षेत्रों में शिक्षा के क्षेत्र में जो जिम्मेदार, जो रिस्पॉन्सिबल एंटरप्राइजेज होते हैं उनको मान्यता देता है। तो अभी का, अभी के लिए किसको दिया गया है? कराडी पंथ पथ को दिया गया। इसके बाद हम जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन आज कर लेते हैं, देख लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन, डू और डाई का जो स्लोगन है वो किसने दिया है? तो ये नारा किसके द्वारा दिया गया? आप सभी को पता होगा कि महात्मा गांधी जी ने ये नारा दिया था, तो इसलिए इसका आंसर नन ऑफ दीज होगा। तो महात्मा गांधी जी ने जब क्विट इंडिया मूवमेंट था 1942 के टाइम पे ये स्लोगन दिया था, जिसको बोला गया डू और डाई, यानी करो और मरो, करो या मरो। अगला है गांधी इरविन पैक्ट, ये कब साइन किया गया था? तो गांधी इरविन जो पैक्ट है ये साइन किया गया था 5 मार्च 1931 को महात्मा गांधी और किसके बीच में? लॉर्ड इरविन के बीच में। तो इसलिए इसके बोलते हैं गांधी इरविन समझौता बोलते हैं। जब सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी उससे पहले जो है वो ये पैक्ट साइन हो गया। अगला है ब्रिटिश सरकार ने पहली बार गांधी जी को किस स्थान पर राजद्रोह के आरोप में गिरफ्तार किया? तो वो प्लेस का बताना है, तो वो प्लेस कौन सा था? अहमदाबाद। तो गांधी जी को अरेस्ट जो किया गया था वो साबरमती से किया गया था। कब किया गया था? 10 मार्च 1922 को। अरे उनको 6 साल की जेल के लिए यहाँ पर गिरफ्तार किया गया था पहली बार। इसके बाद है गांधी जी के पॉलिटिक गुरु कौन थे? तो ये काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चंस एग्जाम में बनते हैं, इसलिए मैंने गांधी जी के ऊपर कुछ क्वेश्चंस रखे हैं। तो गोपाल कृष्ण गोखले ये थे गांधी जी के राजनीतिक गुरु।
अगला है गांधी जी को किसने मारा था? तो आपको याद होगा कि नाथूराम गोडसे ये एक आ, कुछ टाइम पहले मैंने एक बुक भी बताई थी इनके ऊपर कि उन्होंने अपने कुल का नाश कर दिया क्योंकि उन्होंने गांधी जी की हत्या करी थी। तो नाथूराम गोडसे ने गांधी जी को नई दिल्ली में मारा था और अगर हम डेट की बात करें तो 1948 का टाइम था, 30 जनवरी, ठीक है। तो इनका नाम ध्यान रखिएगा। अब फटाफट से बढ़ते हैं हम लोग रिवीजन टाइम पे। तो कल के क्वेश्चंस को रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, Indian army chief Mukund Naravane ये 5 दिन की यात्रा पर गए हैं, बताना है कौन सी कंट्री, तो श्रीलंका। वर्ल्ड का पहला सेल्फ ड्राइविंग ट्रेन को अनवील कहाँ पर किया गया है? तो इसे जर्मनी में अनवील किया गया है। Who participated in G twenty extraordinary leaders की मीटिंग में नरेंद्र मोदी जी ने पार्टिसिपेट किया। इंडिया ने एक टारगेट रखा है 450 गीगावाट के रिन्यूएबल एनर्जी का और ये टारगेट रखा गया है कब तक का, 2030 तक का। इसके बाद हाई लेवल मीटिंग को एड्रेस किसने किया है? तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा मीनाक्षी लेखी। कौन सा स्टेट या यूटी है जिसने देश के मेंटर प्रोग्राम को लॉन्च किया है? दिल्ली। आंगनवाड़ी ऑन व्हील्स को भी दिल्ली गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है। इसके बाद मेरा घर मेरा नाम स्कीम को किसने शुरू किया है? सो पंजाब की सरकार ने। और कौन सा यूटी है जिसने टूरिस्ट विलेज प्रोजेक्ट को शुरू किया है? तो आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। कल मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था कि जो इंडस रिवर है उससे कौन सा पास क्रिएट होता है, तो बनिहाल पास। बहुत आप लोगों ने अच्छे आंसर करे हैं। देखो प्र-, प्रणवेश मेहता आपने बहुत सारी डिटेल बताई है, तो बहुत अच्छा लगा ये देख के। सेकंड पूछा गया था कि जो स्टैंडर्ड मेरिडियन टाइम है इंडिया का, है ना, स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ इंडिया क्या है, 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट। तो ये थे दो क्वेश्चन आंसर सही। तो शिवानंद, मनीष वर्मा, प्रणवेश मेहता, बहुत बढ़िया आप लोगों ने आंसर करे हैं। तो आज के क्वेश्चन भी देख लीजिए, ऑप्शन भी आपके सामने है। Which of the following writ is called bulwark of personal freedom? व्यक्तिगत स्वतंत्रता का गढ़ किस रिट को कहा जाता है? और सेकंड क्वेश्चन है देखिए, आतंकवाद निरोधक अधिनियम ये कौन से साल में अधिनियमित यानी इनेक्ट किया गया था? तो ये दो क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। डेफिनेटली आपको ये वीडियो काफ़ी मदद करेगी। चलिए आप लोगों से मुलाकात होगी कल की वीडियो में। Thank you so much for watching this video.